स्कार विद्धियर्थी मीत्रों टाइटल मा तमें जोयू ए प्रमाणे आजना स्रेशन नी अंदर आपने स्पर्धात्मक परिक्षावने अनु लक्षे ने अगत्यना इंग्लिश वकेबली रिविश्य जानवानों प्रयात्ना करीशुँ प्रदात्मक परिक्षावने अंदर वारमवार समानार्थी विरुद्धार्थी पूछाता हुएशे एंटनिम्स अने सिननिम्स तरीके पूछाएशे तो आवा इंग्लिश नी अंदर आपने शब्दों ने जानवानों प्रयात्ना करीशुँ एमां आजे आपने पांच एव ऑपने उट्व शब्दा रिलेटिव शब्द वापण ऑप्षन मा अपने छल्ड ओप्षन टेलेुस अपने शब्द बापन ने आ अर्थक मातर खबर होए तो खबर पड़ी जाएकर रिलेटिव शब्द गहिएशे डर्वार्ड पने शगाशान ने टार्व थन्तों के रिलेटीव तरीकी उडखता होई यह चे अथ्वा बीजो अर्थपण करूँए तो करीशकाई कोई पण वश्थू सापेक्ष वह तो एने पण रिलेटीव तरीकी उडखता होए बिजा त्रण ओप्षन चें अनो अर्थ पन जाने लाई कि पहलो आफशेंच पैब्चन चेंत ऑफ्षण उस नो मतलब शुद्पा ऐ इक्सल्ट उच्द्वास टी अति आनन्दित थेलू अथवा तो यह अर्थ पण थाए कि कोई वस्तु कोई व्यक्ति होए और जय मेलवेलो होए जय मेलवो एवो पण अर्थ थाए विजय माले कोई कारियनी अंदर आपने सफ़लता अपराप्त थाए इन पचिज आनन अति आनन्द थाए इस इग्जल्ट ट्विष्ट नो मतलब शूं करिशा काई ट्विष्ट अटले आम वल चड़ावो आमलवो मरोडवो विक्रूत करवो एवा घणावदा अर्थ आपने ट्विष्ट ना करता होई जिए अन्द फ्रेंड ने आपने कईये चिए कोई पन आपनो मित्र होई अथवा तो आपने आपने फ्रेंड केता होई जिए कीन रिलेटिव थाई जै आपनों बिजो सीनोनिम्स ते आपने पूछो जै प्रिडिक्ट प्रिडिक्ट में मतलब शूं थाई कोई पन वस्तु अगाव थी आपने धारी लेव योवत नहीं पन अगाव थी आनी आगमवानी करवी एव अर अगाव थी आने अंगरीची भाषानी अंदर आपने एक शब्द वापरिये चे वातावरण नी आगाही माटे फॉर्कास्ट करवी फॉर्कास्ट मां फॉर्कास्ट मां फॉर आवे एटली खबर होएं तो आमां थी कदा जबब मली जै करण के पहला ओप्षन इंदर फॉर इस डिसाइड करू एटले आपने बदा जानता हो यह नकी करवो निरणई करवो कोई निश्य करवो एटने डिसाइड करू यह थाई एन आव पर ती डिसीजन एवो शब्द आवे चे मिया निरणई करेव चे प्रिवेंट शब्द चे अटले कोई पन वस्तु ने थता रो उकवी अथवा तो आपने अटकावी अंग्रेजी नियंदर एक सरस्मजानी उकती चे के प्रिवेंशन इस बैटर देन क्योर एटले कोई आपने शरीर मार रोग लागू थाई पची एनी सारवार करावी यह ना करता यह जिवन जिवो एवी खाणी पिनी खाव के जेथी तमने रोगज न थाई प्रिवेंशन राको कोई पण वस्तुने थता अटकाव प्रिवेंशन इस बैटर देन क्योर डिस्कवर करू एटले शोधु शोधी काढव यह अर्थ थाई चे पन शोधी काढवा माट एक बिजो शब्द चे शोधी काढवू यह बोलिये ने जे व बनाव यह इने इन्वेंशन के आवाई पन कोई वस्तु होती जहें के कोई वास्को दगा में भारत खंड शोधू तो शोधू यहो शब्द वापरवा मतलब डिस्कवर करू उजागर कवो यह अर्थ पन थाई चे उजागर करू उजागर करू आपना अंसर अनियंदर है त्यार पच्छीनु आपने सिननीम जोई एचे डिटेस्ट डिटेस्ट अटले कोई पन व्यक्ति होए ने प्रतिये द्वेश होवो द्वेश होवो कोई पन व्यक्ति प्रतिये द्वेश होवो अथवा तो आपने हम कई ए ग्रुणा चे अथवा तो तिरसकार हो अथवा त आगुमेंट नैं जिरस्कार करोँषे अलग-अलग वस्तू छे येट अपने येज अर्त करी क्या तो दो जाकैतो 85-अधिक विपाँ रह व plan करवी तो अथवा तो तिरस्कार करू ये अर्थ थाएचे न आपनो जवाब पण मली चुके हो छे के बैडिटेस्ट नो मतलब थाएचे हेट अटले आ समानार्थी सिननीम चे डिटेस्ट छत आपने बाकी ना डिस्क करू तो हमने आपने जोयू शोधी काडवू अने रिवील करू दिवू अथवा तो कोई पण वस्तू जणावी रिवील करू रहश्य छतू करू येवू पण अर्थ थाएचे रहश्य छतू करू चतू करू येटले जणावू रहश्य बार पाडवू रिवील करू येवो अर्थ थाएचे गणा लोकोने देवी शक्ती थीका एक वात थाई थावानी वाद करें गणा निंदर माताशी आवान पशे किये कि अवे उँ थाई थावानी वाद करो चू मतलब एक रहस्रा चे रिवील करें चे तो ये रिवील अर्थ अहिंगा चे आपणा माट्या जवाब रेशे हैट त्यार पछिनों शब्द से रिमोट रिमोट अपने टीवी दूर पड़ियुस ने बूर थी रिमोट थी आपने टीवी ने कंड्रोल करें शत्यार लेकर रिमोट मतलब और pray थे रिमोट तरीके ओडखवा मा आवे चे चार ओप्षन आपनी पासे चे ओटोमेटिक डिस्टन्ट सेवीज अने मीन ओटोमेटिक ने आपने सोयम चालित कई है चे जने आनी यारे काई लिवा देवा नथी एकले आनो अर्थ आनी साथे मलतों नथी सिनोनिम समान आर्थी गोत रिमोट एकले आटोमेटिक था यह नाथी सोयम चालित नौई डिस्टन्ट डिस्टन्टनों मतलब करी शकाई दूरनू एज रिती चे टेनू एवा अर्थ थाएं चे दूरनू चे टेनू दूरना स्थले आवेलू हुई दिश्टन्ट एना उपर थी डिश्टन्स शब्द मलेओ छे डिश्टन्स एकले अंतर तो डिश्टन्ट ए रिमोट साथे बंद बेस्तु आवे छे अंसर पण एज चे बी ओप्षन बाकी ना बी तपासे लिए सेवीज सेवीज शब्द छे एनो अर्थ शू थाई सेवीज न सेवीज शब्द घणिवार वापरवामाल सेवीज प्रकृति नूप छेई सेवीज अटले आम हिंसक छे इत ताड नाखे अने जहारे इत पंजो मारे त्यारे एकदम कूर बनी जाई चे ए सेवीज अर्थ थाई मीन ना घणा बद अर्थ थाई मीन नो एक अर्थ थाई चे ने फेड़ा वच्चेनू होए ने मीन केवहम आवे मीन टाइम मीन टाइम मैनना समीन अर्थ थाव से बद अवा मीन ना अर्थ थाई चे नीची कक्सानूं अथवा तो आपनेने कई हे ची नीच अथवा तो तो आवा अर्थ थाये चे त्रणेक अर्थ निकले अर्थ कारूँ वचलू पन थायने मीन एटले नीची कख्षानू अलकू नीच मानस होये ने पन मीन कई शको जवा भाई आवे चे डिस्टंट आजनो स्छेल्लो आपनो सिंदनिम चे ग्रेशस ग्रेशस नो मतलब शू थाय आपने मानस होये नीचे गणावदा काम करता है नी मोटो मानस होये तो पोता ना थी नीचे ना मानस हो पत्याई आम दयाभाव राकतो होये कुरूपाळू मानस होये यह पन अर्थ करी शकाई कुरूपाळू चे अथवा दयाभाव राकनार मानस चे पची मनोरंजक मानस प प्रेटी ने मतलब आपने कहिये छे रूपालू कोई पड़ वस्तु रूपाली होए, रुडी होए, रुडू होए, मग़िडियी तृ पूने प्रेटी गर्ल, पस पड़ वस्तु होए तो बहु प्रेटी ठयोके है, रूपाली ज्वूहामणू यह अर्थपण थाए, चे, s टो ए पन आपनने खबर छे आटले प्लेवर चाला कर्थ थाई चयोच चपल अर्थ थाई चयोड बेंट बेपनले आपने करिये छे बाड़तु हम इसलिए सि मळए इस टे हैं कि प्रेजर। प्रेज़न्ट प्रेजर्परेसंट प्रेज़न्ट प्रेजर्परेसंट अटले खुए ने भेट आप हो ङये पन थैजर्पके को में थैजर। थाई छे ग्रेशस नो मतलब थाई चे प्लिजंट खुश्मिजाज होवू आप्रमाणे खुब अगत्य ना आवा पांच एक आपने सिन्यनिम जोया छिए बिजा भागनी अंदर आपने आवा पांच अगत्य ना सिन्यनिम के एंटोनिम लाइने आवता रहिशू अने आप्र